तो क्वांटम दक्षता का प्रायोगिक निर्धारण के लिए अपनों ने एक उपकरण देखा कि इसमें क्या है, एक स्रोत है। स्रोत के रूप में हो सकता है कि कोई सन हो यानी कि सूर्य हो, या फिर कोई टंगस्टन लैंप हो। टंगस्टन लैंप हो, टंगस्टन लैंप और कुछ नहीं होता, बल्ब जैसे बल्ब है और अन्य अपने सोडियम लैंप है या फिर मरकरी लैंप है आदि कोई स्रोत के रूप में काम में लिए जा सकते हैं, जहां से क्या होंगे, फोटोन निकलेंगे यानी कि विकिरण निकलेंगे। और ये फोटोन है ये लेंस और स्लिट से होते हुए मोनोक्रोमेटर तक पहुंचते हैं। मोनोक्रोमेटर क्या करता है, मोनोक्रोमेटर निश्चित तरंग दैर्घ्य की विकिरण को तो जाने देता है, बाकी को अपने पास ही क्या करता है, ये रख लेता है। तो मोनोक्रोमेटर निश्चित वेवलेंथ को ही जाने देता है, बाकी को अपने पास रख लेता है, यानी कि छंटनी करने का काम करता है। नाम से स्पष्ट है, मोनो, मोनो का अर्थ होता है एक, क्रोमेटर, क्रोम का अर्थ होता है रंग, यानी कि एक निश्चित वेवलेंथ को जाने देता है, बाकी को अपने पास ही रख लेता है। इसके आगे स्लिट और लेंस इसीलिए लगा दी जाती हैं कि कोई बाहर की विकिरण इसके अंदर नहीं घुस जाए, बाहर के फोटो नहीं घुस जाए। इसके आगे अभिक्रिया सेल रखा होता है। अभिक्रिया सेल में क्या होता है, तो अभिक्रिया जो सेल होता है इसके अंदर रिएक्शन होती है, यानी कि कोई भी अभिक्रिया संपन्न होती है वो अभिक्रिया सेल के अंदर होती है। आजकल अभिक्रिया सेल की कई डिजाइन उपलब्ध हैं। इस प्रकार का कोई भी डिजाइन अभिक्रिया सेल, ये सेल जिस पात्र में अभिक्रिया होती है वही है अभिक्रिया सेल, और कोई नई बात है नहीं, अलग-अलग डिजाइन के आप काम में ले सकती हो। इसके आगे आता है सहसूचक। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। सहसूचक क्या होता है, तो सहसूचक क्या होता है, सहसूचक होता है सूचना देने वाला, यानी कि पढ़ने वाला। जो भी विकिरण यहाँ पर पहुंची है उसको ये पढ़ेगा, यानी कि इसकी स्टडी की जाएगी। ये क्या करता है, डीप स्टडी करता है कि कौन से प्रकार की विकिरण आई है, कितने क्वांटा आए हैं, कितने क्वांटा है अभिक्रिया में अभिक्रिया कराने के काम आ गए हैं। तो ये सहसूचक इसको पढ़ने का काम करता है। तो सहसूचक पढ़ने के बाद में क्या होता है, ये क्वांटम दक्षता के मान को बता देता है कि ये क्वांटम दक्षता क्या होगी। सहसूचक है वो कई प्रकार के सहसूचक हैं। सबसे पहला सहसूचक है रेडियो माइक्रोमीटर। सबसे पहले सहसूचक का नाम है रेडियो माइक्रोमीटर। रेडियो माइक्रोमीटर।
माइक्रोमीटर। ये रेडियो माइक्रोमीटर क्या है, अभी इस पर विचार करते हैं अपने रेडियो माइक्रोमीटर। तो इस प्रकार के कई सूचक हैं। रेडियो माइक्रोमीटर जिस प्रकार से दूसरे प्रकार का होता है बुनसन व रोसो का एक्टिनोमीटर, दूसरा है बुनसन व रोसो का एक्टिनोमीटर और तीसरा है प्रकाश विद्युत सेल। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं रेडियो माइक्रोमीटर। तो रेडियो माइक्रोमीटर में क्या होता है, दो ध्रुव होते हैं जिसको क्रमशः अपने एन और एस ध्रुव कह दें। इसमें दो चुंबकीय ध्रुव हैं जिसको क्रमशः एन और एस ध्रुव कहा जाता है। तो ये रहे दो ध्रुव एन और एस। तो कोई भी चुंबक के दो ही ध्रुव होते हैं एन और एस। हम ये सभी जानते हैं कि एन से विकिरण बाहर निकलती है, एन से बल रेखाएं बाहर निकलती है, यानी कि मैं चुंबकीय बल रेखाएं बाहर निकलती है और एस में क्या होती है, प्रवेश करती है। तो यहाँ पर एन और एस दो चुंबकीय ध्रुव लगे होते हैं। तो ये डिटेक्टर लास्ट लास्ट में होता है डिटेक्टर। तो यहाँ से यानी कि अभिक्रिया सेल से जो विकिरण आएगी, तो मैं इसको थोड़ा सा इस प्रकार से बता दूं आपको कि ये कैसे लगा होता है। इसका डायग्राम तो अपने ऐसे लगा रही हैं, लेकिन वास्तव में जो अपनों ने बताया था कि पहले क्या था, पहले यहाँ पर कोई न कोई स्रोत था, स्रोत के आगे लेंस वगैरह और यहाँ पर माइक्रो मोनोक्रोमेटर वगैरह लगे होते हैं। उसके बाद में फिर अभिक्रिया सेल वापिस से लेंस वगैरह लगने के बाद में फिर यहाँ पर अभिक्रिया सेल लगा होता है। अभिक्रिया सेल से जो विकिरण आती है उसको अपने यहाँ पर भेजेंगे। तो ये क्या है, अभिक्रिया अभिक्रिया सेल से जो विकिरण आई है उस विकिरण को अपने यहाँ पर भेजा जाएगा। तो अभिक्रिया सेल यहाँ पर एक थर्मोकपल काम में लिया जाता है। थर्मोकपल होता है ये बी आई व ए जी का बना हुआ, यहाँ पर एक बी आई व ए जी का बना हुआ थर्मोकपल लगाया होता है। तो B I A G thermocouple की खास बात क्या होती है, थर्मोकपल के अंदर एक पार्ट को अपने गर्म कर दिया जाए और दूसरे पार्ट को ठंडा कर दिया जाए, यानी कि थर्मोकपल पर ये विकिरण आपतित हुई तो एक पार्ट इसका क्या हो गया, गर्म हो गया और दूसरा पार्ट इसका ठंडा हो गया। इसका संबंध किसी यहाँ पर धारा प्रवाह के काम में ले लिया जाता है। तो थर्मोकपल में क्या होता है, जैसे देखो थर्मोकपल की आपको बात बताई, जैसे मान लो कि इस प्रकार का कोई थर्मोकपल काम में लिए जाते हैं। जैसे ये मान लो बी आई है, ये ए जी है, ये बी आई है, ये ए जी है। इधर से क्या किया, लाइट डाली, इस यहाँ से विकिरण आई है, तो ये पार्ट क्या हो गया है, गर्म हो गया है। ये पार्ट हो गया है गर्म, यानी कि हीटेड हो गया है, गर्म हो गया है। ये पार्ट क्या हो गया है, कोल्ड हो गया है। एक पार्ट गर्म और एक पार्ट ठंडा होने के कारण आपने दो प्रभाव पड़ेंगे होंगे, सीबैक प्रभाव व पेल्टियर प्रभाव। सीबैक प्रभाव और पेल्टियर प्रभाव के कारण क्या होता है, यहाँ पर एक धारा बहने लग जाती है, यानी कि एक धारा बहने लग जाएगी। और आपको पता है कि चुंबकीय क्षेत्र के अंदर एक धारा बहे तो एक बल आघूर्ण लगता है। आपको ये पता है बल आघूर्ण टो बराबर इसका बिना साइन थीटा होता है, ये बिना साइन थीटा टो बराबर बिना साइन थीटा, एक बल आघूर्ण लगेगा और बल आघूर्ण लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, घूमने लग जाएगा। तो ये घूमेगा, तो घूमेगा तो फिर यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अपने इस प्रकार से एक धातु की पट्टी द्वारा इसको किसी कठोर स्तंभ यहाँ पर जुड़ा होता है किसी धातु की पट्टी से, तो ये ऐसे घूमेगा, घूमेगा तो फिर यहाँ पर क्या होगा, ये ऊपर से जुड़ा हुआ है तो घूम तो सकता नहीं, पूरा चक्कर तो नहीं निकाल सकता, लेकिन जैसे ये ऐसे है तो ये ऐसे घूमेगा तो आधा या जितना भी घूमेगा, यहाँ पर क्या लगा होता है, एक लेंस लगा होता है, ये यहाँ पर लगा होता है एक लेंस लगा होता है, या फिर अपने ऐसे कह दें कि कोई सुई लगी होती है, तो इस प्रकार से ये ये ऐसे घूमेगा तो जैसे मान लो ये सुई है, ऐसे घूमेगा तो पता लग जाएगा सुई के अंदर क्या आएगा, विक्षेप आ जाएगा। उस विक्षेप को अपने क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं। या फिर ये लेंस होगा तो लेंस से क्या होगा, डिजिटल विक्षेप आ जाएगा। डिजिटल विक्षेप को क्या कर सकते हैं, अपने माप सकते हैं कि इसके आधार पर कितनी जो विकिरणें आ रही है अभिक्रिया सेल से, ये बताया था नहीं कि ये अभिक्रिया सेल से होती हुई विकिरण आ रही है, तो इस अभिक्रिया सेल में कि, कितने क्वांटा ने क्या क्या किया है उसके बारे में अपने को पता चल जाता है। तो ये जो ये जो डिटेक्टर होता है उसे माइक्रो रेडियो माइक्रोमीटर कहा जाता है कि रेडियो माइक्रोमीटर क्या होता है।
तो रेडियो माइक्रोमीटर में क्या होता है, इसके अंदर एक थर्मोकपल होता है, जैसे बी आई ए जी का थर्मोकपल यहाँ पर काम में लिया जाता है। जैसे आपने पहले पढ़ा होगा कि कॉपर, ऐसे याद भी किया होगा आपने, कॉफी, कॉफी यानी कॉफी का मतलब कॉपर और एफी का भी थर्मोकपल, कॉपर और आयरन का भी थर्मोकपल काम में लिए जाते हैं कॉफी, यानी कि एक तरफ कॉपर जोड़ दिया जाए, एक तरफ एफ ई हो, एक तरफ फिर कॉपर हो, फिर एफ ई हो। एक को यदि पहले ऐसा देखा गया कि एक को गर्म कर दें एक को ठंडा कर दें तो अब है वो धारा बहने लग जाती है। जैसे मान लो ये थर्मोकपल है, इसको मैं कॉपर कहूँ और इसको एफी कहा, इसको कॉपर कहा, इसको एफी कहा। एक को पहले क्या कर दिया जाए, गर्म कर दिया जाए, एक संधि को गर्म किया जाए और दूसरी संधि को ठंडा कर दिया जाए। अपने गर्म करने के लिए इसको क्या कर दो, इसके गर्म कर दो, हीट दो इसको, ये गर्म हो गई, ये ठंडा हो गया, इसको बर्फ के टुकड़े इसके अंदर डाल दो, मान लो ठंडा हो गया। एक संधि को गर्म करें, एक संधि को ठंडा करें तो अपने आप ही क्या हो जाती है, एक धारा बहने लग जाती है। इस प्रभाव को पेल्टियर प्रभाव कहा जाता है। तो, तो देखो इसी प्रकार से ये थर्मोकपल काम में लिए जाते हैं। यहाँ पर जो थर्मोकपल काम में लिया है बी आई ए जी काम में लिया है। अपने ये ऐसे पढ़ा कि एक अभी कोई स्रोत होता है, स्रोत से विकिरण निकलती है, उसके आगे अपने कोई लेंस लगा देते हैं, स्लिट लगा देते हैं, फिर मोनोक्रोमेटर लगाया जाता है, ये मोनोक्रोमेटर लगा दिया, फिर ये अभिक्रिया सेल है, अभिक्रिया सेल से होती हुई विकिरण पहुंचती है अपने डिटेक्टर तक। तो अपने ये डिटेक्टर के बारे में पढ़ रहे हैं, डिटेक्टर है ये रेडियो माइक्रोमीटर टाइप का रेडियो डिटेक्टर है ये। तो इसके अंदर ये थर्मोकपल है, थर्मोकपल में एक तरफ जहाँ से विकिरण आएगी ये पार्ट क्या हो जाएगा, इसका गर्म हो जाएगा और दूसरा पार्ट इसका क्या रहेगा, ठंडा रहेगा, जिसके कारण एक धारा बहने लग जाएगी। और जब धारा बहेगी तो चुंबकीय क्षेत्र के अंदर एक धारा बहती है तो एक बल गुण उत्पन्न हो जाता है टो बराबर, जिसे आप बिना साइन थीटा कहा जाता है। तो ये आपने मैग्नेटिक मैग्नेट वाले पार्ट में पढ़ा होगा कि बी आई एन ए, या कई विद्यार्थी इसको ऐसे याद करते हैं कि N I A B, N I A B sine theta. इस प्रकार से एक बल आघूर्ण उत्पन्न हो जाता है जिससे ये घूमना चाहता है, लेकिन ये ऊपर से घूम नहीं सकता, इसको बंद कर दिया गया है कि यह पूरा चक्कर तो नहीं निकाल सकता। लेकिन जैसे ये ऐसे है मान लो, ऐसे है मान लो, ऐसे घूमेगा तो इसके यहाँ पर एक लेंस लगा होता है, तो लेंस लगा होता है तो जैसे ही घूमेगा तो इसका प्रकाश है आगे पर्दे पर पता लग जाता है कि हाँ कितना घुमा है, या फिर इसके आगे सुई लगी होती है, सुई से जैसे ये घूमेगा, मान लो कि इस प्रकार से है ये, जैसे ये घूमेगा तो इस प्रकार से क्या होगा, सुई घूमेगी, तो सुई के विक्षेप को से या लेंस के, जैसे ये लेंस है, लेंस का जो प्रकाश है परावर्तित होकर प्रकाश आएगा, उसके आधार पर अपने जो आने वाली विकिरण है उसकी तीव्रता के बारे में, उसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर कर क्वांटम दक्षता यानी कि क्वांटम दक्षता फाई का मान है वो आसानी से ज्ञात किया जा सकता है। तो फाई का मान सूत्र की सहायता से अपने आसानी से ज्ञात कर देंगे। तो ये रेडियो माइक्रोमीटर होता है।